गुद्बॉर्णिंग दोस्तों कैसे आप सब आसागरत आप सब बहुत अच्छ होगे मेरा नाम एंदर सिंग जी दोस्तों देखिए आज का जो हमारा अभी एक क्विशन आपके सामने आपने साहिद बोर्ड पर दिखाई दे रहोगा करंट में क्विशन चल रहा है 2020 के अंद पॉइंट आप लाइट पुरुसकार यानि कि साहिद आपने सुना भी हो गई है कॉमन वैल्थ पॉइंट आफ लाइट प्राइज ये पुरुसकार का नाम है इंटरनेशनल प्राइज है लेकिन करंट में 2020 में हमारे इंदुस्तानी विक्ति को दिया जा चुका है तो कॉमन के अंदर तो देखिएगा आपको कोई भी डाउट हो तो आप लोग अपना कुछन भी पूछ सकते हो कमन कर सकते हो ठीक है लेकिन टोपिक सुरू करने से पहले मैं आपको कहूंगा जिनोंने भी हमारा चैनल सब्सक्राइब निकर रखा है तो प्लीज आप सभी चैनल को सब हैल आइकन को दबा देना क्योंकि आने वाली जो भी वीडियो में लेकिया हूंगा उसका नोटिपिकसन आपको मिल जाए जैसे कि आप लोग अराम से अपनी नोलेज बना सको और अगर वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक करना कमेंट करना और ज्यादे ज्यादे व हैक प्रुषकार 2020 के अदर हाल में दिया घया है क्यों वैल्फ पाइंट- उफ वैज या कमन वेल्ट लास जो प्रुषकार तो पुश प्रुषकार इसकी सारी डीटेल हमें थोड़ा सा कवर करना हैं ख़ो कॉमन वे豆 पंट- अउफ लाइकुषकार 2020 में यह हमारे हिंदुस्तानी वेक्तिवी दिया गया है तो आपके करंट अफेर्स के अंदर एक सिंपल सा क्यूशन है आपके एक्जामा सकते कि किसी दिया गया है तो मैं आपके सामने उसका नाम लिख रहा हूँ आप लोग समझना नाम है उनका जाधव पाएंग यह जाधव पाएंग नाम के एक वेक्ति है जाधव पाएंग नाम के एक परसनल्टी मैंने यहाँ पर यूज किया है तो 2020 में जाधव पाएंग जी को इस पुरुषकार से सम्मानित किया है जादव पायंग जी को अब ये जादव पायंग जी कोन है ये असम जो इस्टेट है असम हमार देश के अंदर जो असम राज्जी है उस असम के रहने वाली है और असम के अंदर इनका जनम सन 1963, सन 1963 के अंदर असम के अंदर जादव पाइंग जी का जनम हुआ था और ये कौन है ये एक परियावरन कारी करता है ठीक है परियावरन कारी करता है और इन्होंने क्या काम किया है कि जिसके लिए इनको 2020 का इतना बड़ा इंटरनेशनल आवार्ड से सम्मानित किया गया वो चीजे हमें समझनी है तो अभी म क्या था क्या काम किया इन्होंने क्यों दिया गया वो सारी चीजे में बता रहा हूं लिलू से पहले मैं आपको दो चीज और बता दू हमारे जादव पाइंग जी को दुनिया में कुछ निक्नेम से और जाना जाता है इनके कुछ उपनाम और है और इनको भारत में forest man of India भा फोरेस्ट मैन ओफ इंडिया भारत में किसे का जाता है तो जाधव पाइंग जी को भारत में फोरेस्ट मैन ओफ इंडिया के नाम से जाना जाता है दूसरा इनको एक निकनेम से और जाना जाता है इनका दूसरा उपनाम है मोलाई मोलाई ये इनका एक उपनाम है मोलाई जाध जो मेन पॉइंट है कि जी जाधो पायंग जी को ये पुरुषकार क्यों दिया गया इसकी पिछे कारण क्या है तो देखो जो असम स्टेट है असम के अंदर आपने सुनोगे एक नदी ब्रहंपुत्तर नदी प्रवाइत होती है जो इवरोफिक अंदर आपने पढ़ाओगा कारिये कई साल से कर रहा है यानि नदियों के साइड में ये काफी साल से पेड़ पोदे का निर्मान कर रहा है वनों का निर्मान कर रहा है जिससे की जीवजंत्यों का आस्याना भी बन रहा है और कई साल से ये अपने इसका में लगा हुए है जिसे काफी जीवजंत्यों का इन्होंने आस्यान बनाया है और काफी वनों का इसने जादव पायंग जी ने निर्मान किया है तो प्रयावन के छित्र में इतना महत्पुन काम ये कर रहा है जादव पायंग जी ठीक है कई साल से काम कर रहा है और इनके द्वारा इनके द्वारा जो वन बनाये गई है इनके उपनामे मौलाई और इनके द्वारा बनाए गए जो वन है इनके द्वारा जो लगाएगे वन है उनको हम मौलाई वन के नाम से जानते हैं तो मौलाई वन किसे का जाता है, आप लोग समझ गयोगे, कई साल से नदियों के साइड में पेड़ पोदेगा निर्मान कर रहा है, वनों का निर्मान कर रहा है, जिसे जीवजोंतों का आस्यानी भी बन रहा है, और परियावन के लिए भी बहतर है, ठीक है, तो जादो पायं जी को सन 2015 में, जादो पायंग जी को एक extra point और मैं आपको बताऊं, सन 2015 में हमारे जादो पायंग जी को भारत का एक civilian award आपने सुनाओगा, पदम स्री, ध्यानरे पदम स्री बोल रहा हूं मैं, तो 2015 में जादो पायंग जी को पदम स्री पुरुसकार से भी सम्मानित किया जा चुक है, 2015 में को पदम स्री दिया गया था, और 2020 में Commonwealth Point of Light पुरुसकार से सम्मानित किया जा चुक है, तो एक simple solution था, इसका थोड़ा मैंने डीटेल आपको बता दिया है, आसा करता हूं आपको टोपिक समझ में आया होगा, अगर आपको टोपिक अच्छा लगा हो, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमंड करना, सेर करना, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, तो मैं बार बार बोल रहा हूं, आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बैल आइकन दबा देना, आने वाले वीडियो अपडेट आपको